नमस्कार, स्वागत है आपका myjyotish में। ईश्वर का दर यानी मंदिर, पवित्रता का घर, ईश्वर का घर, जहाँ की दर और दीवारें ही नहीं, छत तक देती है ऊर्जा। हम में से बहुत लोग जब जीवन की निराशाओं से घिर जाते हैं तो मंदिर की ओर दौड़ लगाते हैं, लेकिन क्या कभी सोचा है कि जो सुकून किसी चार दीवारी में नहीं मिलता वो आखिर एक मंदिर में जाके कैसे मिल जाता है? कैसे एक अदृश्य शक्ति मन के साथ तन को भी करोड़ों तरंगों से झंकृत कर देती है। बहुत से सपने, मनोकामनाएं ईश्वर के इस घर में नियम से जाने भर में पूर्ण होती है। मंदिर में शक्ति ईश्वर का वास, यह महज मान्यता नहीं है, इसके पीछे छुपा है वैज्ञानिक रहस्य। इस बाबत जागरण डॉट कॉम ने वृंदावन आए उज्जैन के धर्म विज्ञान शोध संसाधन के निदेशक डॉक्टर जे जे सर ने चर्चा की। डॉक्टर जे जे सर ने बताया कि सनातन धर्म में मंदिर एक प्रयोगशाला है। इस प्रयोगशाला की हर वस्तु अपने आप में विशेष महत्व रखती है। देव प्रतिमा के विशेष स्थापना के अलावा मंदिर के कलश और गुंबद विशेष ऊर्जा देने वाले होते हैं। उन्होंने कहा कि मंदिर में कलश विधि पूर्वक स्थापना के बाद ही लगते हैं। जब कोई मंदिर में आके प्रतिदिन मंत्र जाप करता है या नाद का स्वर करता है तो उस मंत्र शक्ति का लगातार खर्चन होता है। उससे कलश और गोबंद के अंदर धूम धूम कर मंत्र शक्ति की एक ऊर्जा बनती है। वह ऊर्जा संबंधित व्यक्ति जो मंत्र कर रहा है उस पर सीधा प्रहार करके उसका उपचार करती है। इसके अलावा जो उसके आसपास किसी भी तरह की कोई नकारात्मक शक्ति होती है वो कलश के द्वारा समाप्त हो जाती है। डॉक्टर जे जे सर के अनुसार मंदिर के कलश में चक्र होते हैं जो कि सात तीन दो एक चक्र होते हैं। यह चक्र अलग-अलग ऊर्जाओं के लिए होते हैं। जैसे जो कठिन मंत्र होते हैं उनके अनुसार अलग ऊर्जा मिलती है। मंदिर की स्थापना अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग प्रकार की होती है। जैसे उत्तर भारत के मंदिर की बनावट अलग और दक्षिण के मंदिर की अलग होती है। हर स्थान पर मंत्र अलग-अलग स्वर के साथ गूंजते हैं और गूंजने के बाद एक माइक्रो पावर बनता है जो कि शरीर के आकर्षण के लिए लाभदायक होता है। माइक्रो पावर गोबंद या कलश के चक्र में जाकर सीधा नीचे की ओर चलता है और शरीर पर सीधा अपना प्रभाव छोड़ता है।